शेडोल में सीम शिवरासिंग चोहान रोजगार मेले में होंगे शामिल 5 लाख से जादा हित ग्रहियों को सुवरोजगार योजनाओं के तहट करेंगे वित्रन तो वहीं 76 करोड रुपे के विकासकारों की सोगात देंगे सीम बुपाल में बीजेपी की बैठक का दूसरा देन मिशन 2023 को लेकर बीजेपी में मन्थन बैठक में सीम शिवरासिंग चोहान और वीडी शर्मा होंगे शामिल सीम बग्हिल का आज बिलासपूर दौरा 313 करोड की विकासकारों की सोगात देंगे सीम 70 करोड रुपे की लागत वाले 40 कारों का भूमी पूजर उमर्या में चार साल का मासूम की बॉर्वेल के गड़े में गिरने से मौत 18 घंटे के रेस्क्यू के बाद मासूम को नहीं बचाया जा सका बॉर्वेल करीब देड़सों से 200 फील गहरा था 36 घंट में यूजर चार्ज पर बिफ्री बीजेपी नगरे प्रसाशन मंत्री के बंगले का बीजेपी नेताओ ने किया घेरा पूर्व मंत्री बिजबोहन अगरवाल ने बगेल सरकार पर लगाई यूजर चार्ज के नाम पर वसूली करने का आरो रूसी हमले से यूक्रेन में हाहकार शाली सेनिक समेट पचास लोगों की मौन्थ कई शहरों पर रूस का कबजा कीव के एरबेस तक पहुंची पुतिन की सेना यूक्रेन में जंग में फसे मधिपरदेश अतिसगड के कई बच्चे विदीशा इंदौर भोपाल बिलासपूर जांजगी शांजपूर हरदा के परीजनों से न्यूस 24 ने यूक्रेन करवाई बात केंद्री मंत्री सिंध्या बोले मुश्किल की गढ़ी में केंद्र सरकार है साथ